परबतों से आज मैं टकरा गया तुमने दी आवाज दिलों मैं आ गया तुमने दी आवाज दिलों मैं आ गया मैं हूँ आपका शब्बिर कुमार आप सुब को नमस्ते आदाब सस्रीकार और बहुत सारा प्यार आप देख रहे हैं यादें फरुख विकार के साथ और इन खुबसूरत यादों में आप खुजाईएगा इस सुब्ध मुझे देखने वाले सुनने वाले तमाम सामाइन को मुजिक के चाहने वालों को मौसेगी के चाहने वालों को प्यारे भाई और बहनों को तमाम संगीत प्रेमी जनता को शब्बिर कुमार का आदाब नमस्कार असलावालेकूम सेस्रीकार और बहुत बहुत प्यार तो ये शबीर साहब चंद बाते करते हैं बदमश्री हाजी मौमद रफीज साहब के बारे में मेरा सबसे पहला सवाल ये है कि आपके दिल में रफीज साहब की चाहत कब क्यों और कैसे आई ये बड़ा दिल्चिस्प सवाल है क्योंके रफीज साहब जैसे कि मैंने होश संभाला पैदा होने के बाद जब कुछ सुनने समझने की समझ आई तो ये आवाज ये खुदादाद आवाज ऐसी आवाज है कि इन में स्पेशल आपको कुछ ढूनने की जरूरत नहीं पड़ती है आवाज में अतनी तासीर रही कशिश है कि आज 37 हो गए हैं वो आवाज याने सहाब की आवाज रफीज सहाब की आवाज ये खुदादाद बर्बस अपने तरफ खीश लेती है तो बचपन से उस आवाज की कशिश में खीशता चला गया और दीवान की ये बढ़ती चली गई और बचपन से मैं सहाब का शेयदाए रहा हूँ और उन्हीं की बदूलत आज मैं इस मकाम पे पहुँचा हूँ कि मैं आपके आप से रखसियत को सही फिट बैड़ है ऐसा कोई अलफाज मुझे मिल जाए लेकिन अब तक मैं महरूम इस बास से कि इतनी सारी तारीफ करने के बावजुद लगता है कि नहीं बहुत कमी है क्यों कि फिर मुझे मरमौन देसाई सहाब प्रोडूसर नेमादा प्रोडूसर सहाब की की बात जो चाहीं तो हो मैं यकीन आता है कि मुहमद रफ़ीज साब की आवाज अगर अगर अल्ला जा गाते हैं गुन गुन अते तो उनके आवास कैसी हो रा चाहिए तो फ़ारं ख्याल जाता है रफ़ीज साब की आवाज पनाई हम सबको पैया कि अक्ग, सबसे बड़ी अच्छी से अच्छी बेहती हैं नेमतों से हमको नवाजा और इसके बाउज उनको लगा कि आप क्या दूँ मैं क्या दूँ वो देता है रहा है और देता रहेगा उपर वाला तो इसने बहुँ आपक अपनी आवाज अवाम को देता हूँ तो रफीस सहाब की शकल में एक इसा लगता है कि रफीस सहाब की शकल में एक फरिशता सिवट शक्स को इन्सान को भेजा इस सरजमी पर और अपनी आवाज उनके गले में डाल दी क्योंकि ये चीज एक सवाली निशाने साब कि रफी साहब जिनको दुनियादारी से कोई लेना देना नहीं और जिस तरह कि आज की यंग्स्टर जो दुनिया हर तरह के शो करते हैं कोई शौक नहीं ना पान का न सिगरेट का ना शराब का ना कोई आवारे गिर्दी के एक उमर होती कि हम लोग करते हैं थ्भाई शौकिया होते हैं कोई रंगीन मिज़ाज होते हैं लेकिन वैसी कोई बात नहीं थी वो दुनियादारी से बहुत तरह यह अपना काम करते थे और यह तो घर पर आकर अपने छोटे जोटे बच्चों से मासों बच्चों से के साथ बाचे बाते करना, खेलना, कैरम खेलना और खाना और गाना ये दो चीज उनके जिन्दगी में थी इसके लाओ उनका शायद दुनियादारी से ज्यादा कुछ रिष्टा नहीं रहा लेकिन यही बात सोचने पर मजबूर करती है कि रफी सहाब ने दुनिया के तमाम जो हमारी जिन्दगी में पेश आने वाले सुबाश शाम, पेश आने वाले तमाम हाथसाथ को उन्होंने अपनी आवास के जरीए रूबरू कराये तमाम हालातों से, हर सीच्वेशन से, हर रूबरंग से जन्हों मैं पहले के चुका जन्हों दुनियादारी के बारे में कोई इल्म ली था लेकिन दुनियादारी में होने वाली जो भी वाकायते एकिसे हैं, जो भी बनाव बनते हैं, हाथसाथ होते हैं, अच्छे बुरे, सारे हाथसाथ, सारे, सारे मूर्स दुनिया के जिन्देगे में पेश आने वाले तमाम मूर से रफिय साब ने रूबर करवाया है तो वाके वो खुदादाद आवाज हैं जो अल्ला ने बहुत बड़ी नेमत इस दुन्या को और हम सब को अता की है रफिय साब के रूप में तो रफिय साब के बारे में कुछ कहूं वो लवज मेरे पास नहीं निकलता लेकि यह यह कि जैसे लोग कहते हैं भगवान अगर गाते अगर गुन गुन आते तो क्या गुन गुन आते वो अवास क्या होती तो वो अवास रफिय साब क्यों होती बस इससे ज़्यादा में कुछ ने कह सकता तब तक मैं कहता रहूंगा यह मेरे रूजी रूटी है स्टेज यहां खड़े देकर हमें जूट नहीं बूल सकता और नहीं आप लोगों की तारिख तालिये बटोरने के लिए लवस बोलता हूं ऐसा नहीं है यह हकिकत है जो मैं बताना चाहता हूं मुझे से सेकड़ों शबीर गुमार मिलकर भी एक मुहम्मद रफी नहीं बना सकते हूं वो जब याद आए है बहुत याद आए है